Hello and welcome to the official YouTube channel of Origin Coaching. आज के इस लेक्चर में हम देखने वाले हैं कि एनडीए में कई सारे लोगों को डाउट होता है कि एनडीए में सिलेक्शन किस तरीके से होता है या रिटन एग्जाम के फॉर्मेट क्या-क्या होते हैं, कैसे माइनस मार्किंग होती है। सबसे बड़ा डाउट उनको होता है कि एनडीए में एलिजिबिलिटी के क्राइटेरिया क्या-क्या हैं। मीन्स एनडीए के लिए आपका एज क्या होना चाहिए, आपकी जो फिजिकल क्वालिफिकेशंस है वो क्या होनी चाहिए, हाइट, और आपके ट्वेल्थ में कौन-कौन से सब्जेक्ट वालों को एनडीए में लिया जाता है, एनडीए एनए में बेसिक डिफरेंस ये लोगों को पता नहीं रहता। तो कुछ जो एनडीए के बारे में माइनर या मेजर जो इन्फॉर्मेशंस होते हैं उस उन सब के बारे में हम आज के इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो मैंने इसके पहले एक पोल आपसे किया था, कम्युनिटी पोस्ट, मैंने हमारा जो कंपटीशन पाथ मेकर चैनल है उस पर मैंने एक कम्युनिटी पोस्ट डाला था और हमारे इस चैनल पे भी मैंने एक कम्युनिटी पोस्ट डाला था कि अगर आपको nda exam से और एनए एग्जाम से रिलेटेड कोई भी, एनए मतलब नेवल एकेडमी, इन दोनों एग्जाम से रिलेटेड अगर कोई भी आपको डाउट है तो आप कमेंट कर दीजिए। हमारा जो वीडियो आने वाला है उससे रिलेटेड उस पर हम उस डाउट को इंक्लूड करेंगे और आपका क्या डाउट को हम सॉल्व करेंगे। तो कई सारे डाउट्स उनमें आए, तो उसमें जो अच्छे डाउट्स थे मैंने उस पर लिए और कई सारे डाउट एसएसबी या कई सारे और डाउट्स हैं वो हम नेक्स्ट वीडियोस पे लगातार क्लियर करते जाएंगे। तो आज का जो हमने मेन सेक्शन लिया है, जो डाउट सेक्शन हमारा एनडीए के क्वेश्चन से रिलेटेड जो क्वायरीज हमारे लिए आई थी, तो जो मेन रिलेटेड है वो सब एलिजिबिलिटी से रिलेटेड है कि किस तरीके से हमारे पास क्या-क्या हमारे एलिजिबिलिटीज हैं जिनके थ्रू हम एनडीए पे अपना सिलेक्शन करा सकते हैं। तो देखिए, सबसे पहला डाउट तो स्टूडेंट्स का ये आया था, जो हमारे व्यूअर्स हैं उनका सबसे पहला डाउट था कि एनडीए और एनए में डिफरेंस क्या है। तो मैं आपको ये बता देता हूं कि बेसिक डिफरेंस आखिर है क्या एनडीए और एनए में। देखिए, पहला चीज हमारे पास है एनडीए। ओके, एक एनडीए है हमारे पास। एनडीए का फुल फॉर्म क्या होता है? एनडीए का फुल फॉर्म होता है नेशनल नेशनल डिफेंस एकेडमी। तो नेशनल डिफेंस एकेडमी जो है वो एनडीए का फुल फॉर्म है। और एनए क्या होता है? देखिए, एनए जो है हमारा, एनए, एनए का फुल फॉर्म होता है नेवल एकेडमी।
देखिए ये है हमारा नेशनल डिफेंस एकेडमी, मतलब डिफेंस क्राइटेरिया, जो इंडियन डिफेंस क्राइटेरिया, मतलब जो इंडियन डिफेंस का जो हमारा सिस्टम है उससे रिलेटेड जो जो क्राइटेरियाज आते हैं वो सब एनडीए में शामिल हो जाएंगे। कौन कौन से? आर्मी एक उसका ब्रांच है, नेवी एक उसका ब्रांच है और एयरफोर्स एक उसका ब्रांच है। लेकिन जो हमारा एनए एग्जाम होता है, एनए का जो एग्जाम होता है नेवल एकेडमी, वो सिर्फ नेवी वालों के लिए है। तो बेसिक डिफरेंस यही है एनडीए और एनए के उसमें, इसके क्राइटेरियाज में, इसकी एलिजिबिलिटीज में, इसके सिलेबस में, इन दोनों में कोई सा भी डिफरेंस नहीं है। बस इसमें डिफरेंस है कि ये सिर्फ नेवी वालों के लिए है और एनडीए को दे सकते हैं जिनको नेवी पे जाना है, एयरफोर्स पे जाना है या आर्मी में जाना है, ये सब क्राइटेरिया वाले नेवी को दे सकते हैं। तो ये जो डाउट हमसे पूछा था वो किसने पूछा था? ओमकार कुमार ने ये डाउट पूछा था। तो ये डाउट आपका क्लियर हो गया। तो हम नेक्स्ट चलते हैं, हमारा नेक्स्ट डाउट क्या था एनडीए से रिलेटेड। नेक्स्ट डाउट हमारा था कि एनडीए का आखिर डिफिकल्टी लेवल क्या होता है। तो एनडीए का डिफिकल्टी लेवल मैं आपको पहले ये बता दूं कि एनडीए दो प्रोसेस में होता है। कौन कौन से दो प्रोसेस में? एक रिटन एग्जाम और एक एसएसबी इंटरव्यू। तो एनडीए के डिफिकल्टी लेवल को अगर हम रिलेटिवली मैच करें किसी दूसरे एग्जाम से, क्योंकि हमको तो जानना है कि डिफिकल्ट होता है कि नहीं होता है, तो हम कैसे जान सकते हैं किसी से अगर कंपेयर करें तो। तो अगर हम कंपेयर करें एनडीए और आईआईटी के एग्जाम को, तो आईआईटी का जो स्टूडेंट प्रिपरेशन कर रहा है, आईआईटी के लिए जो प्रिपरेशन कर रहे हैं, उनके लिए एनडीए जो है वो बहुत ही ज़्यादा इजी हो जाता है, क्योंकि जो आईआईटी के लिए जो प्रिपरेशन कर रहा है एनडीए का सिलेबस उससे ईजी है। आईआईटी वालों के लिए एनडीए इजी पड़ जाता है। तो अगर हम आईआईटी से एनडीए का कंपेयर करें, और मैक्सिमम लोगों का यही क्वालिफिकेशन होता है कि वो आईआईटी एनडीए दोनों एक साथ देते हैं, तो जो आईआईटी की तैयारी कर रहा है NDA will be easy for them. Okay, next हम देख लेते हैं क्या होता है। नेक्स्ट हमारा है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, यहाँ से हम स्टार्ट करते हैं मेन हमारा। तो ये रिटन एग्जाम होता है, एसएसबी इंटरव्यू होता है। एनडीए का सबसे टफेस्ट पॉइंट होता है एसएसबी इंटरव्यू, उसको हम आगे इस पे देखेंगे। तो हमारा क्या है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, हमारे क्या क्या है ये हम देख लेते हैं। सबसे पहले दो डाउट हमारे पास आए थे। कौन कौन से दो डाउट्स हमारे पास आए थे कमेंट में? ओमकार कुमार ने फिर पूछा था कि सर ट्वेल्थ हमने physics, CHEMISTRY, बायो से पास किया है, मैथ नहीं है तो एनडीए और एनए का एग्जाम दे सकते हैं कि नहीं? एक डाउट ये था। और दूसरा डाउट लगभग उसी से सेम था कि NDA exam biology स्टूडेंट दे सकते हैं क्या? तो ये दो डाउट्स हमारे पास आए थे। तो इसको मैं आपको क्लियर कर दूं। देखिए एयरफोर्स के लिए एनडीए ने जो डिसाइड किया है उसमें physics और maths कंपलसरी है। ये चीज आपको ध्यान रखना है कि एनडीए ने जो इन दोनों कैटेगरी के एग्जाम्स के लिए जो क्राइटेरिया डिसाइड किया है, कौन कौन से, एयरफोर्स और नेवी। जो एयरफोर्स का एग्जाम है उसमें आपको physics और maths जरूरी है। मींस अगर हम ओवरऑल देखें तो टेंथ के बाद आपको maths लेना जरूरी है एयरफोर्स देने के लिए। और एनडीए देने के लिए आपका physics कंपलसरी है और maths compulsory. Means air force और नेवी, एयरफोर्स और नेवी दोनों को क्वालिफाई करने के लिए आपको टेंथ के बाद mathematics स्ट्रीम ही सेलेक्ट करना है। लेकिन जो आर्मी कैटेगरी उसमें आप कोई से भी स्ट्रीम के सेलेक्ट कोई सा भी स्ट्रीम आप सेलेक्ट कर सकते हैं।
आइदर maths और बायो या फिर और भी कोई अदर स्ट्रीम्स होते हैं जैसे arts, commerce, any kind of stream, army available है। बट जो हमारा मेन मेनली साइंस स्टूडेंट्स जाते हैं आर्मी में, जो हमारे मेन जो एयरफोर्स और नेवी है, ये सिर्फ दो सब्जेक्ट्स लेते हैं। Means you have to select maths stream after tenth to go into the air force और नेवी कैटेगरी ऑफ एनडीए। तो ये जो दोनों कैटेगरी है, इस पे जाने के लिए आपको एयर physics और maths compulsory, means mathematics subject आपको लेना है। नेक्स्ट हम देखते हैं कि एनडीए का, इसके बाद देखिए फॉर्म आते हैं एनडीए के। मैक्सिमम क्वेरीज ये आई थी कि एनडीए का फॉर्म कब आता है, एनडीए का एग्जाम कब होता है। तो हम लोग को तो पता है कि एनडीए टू पार्ट्स में होता है। कौन कौन सा पार्ट्स? एनडीए वन और एनडीए टू। दो, दो हमारे स्टेजेस में एनडीए होते हैं, मतलब ईयर में दो टाइम्स एनडीए होते हैं। एक एनडीए फर्स्ट होता है जो किस टाइम पे होता है, अप्रैल के टाइम पे, जो कि इस साल का हो चुका है। और एक होता है एनडीए सेकंड जो कि सितंबर में होता है और वो इस साल का होने वाला है। तो जो अप्रैल का जो टर्म एग्जाम होता है, अप्रैल का जो एग्जामिनेशन होता है, उसके लिए दिसंबर या जनवरी में, दिसंबर के टाइम या जनवरी के टाइम पे हमारा जो एडमिट कार्ड है, जो नोटिफिकेशन है एनडीए में ज्वाइन होने का, वो आ जाता है, फॉर्म मतलब रिलीज हो जाता है दिसंबर या जनवरी में, और एग्जाम हमारा होता है अप्रैल में। मीन दिसंबर जनवरी में फॉर्म आ जाता है, देन अप्रैल में एग्जाम कंडक्ट होते हैं। लेकिन जो सेकंड, जो हमारा एनडीए का सेकंड वाला जो पार्ट होता है, सेकंड एग्जाम होता है, उसका सितंबर में एग्जाम होता है और उसके रिजल्ट जो नोटिफिकेशन है या उसके जो application फॉर्म है वो कब आते हैं, वो आते हैं जून या जुलाई में। तो अभी हमारे नियरेस्ट nda exam को अगर देखे, हम देखें तो वो कौन सा है हमारा, सितंबर 2021। तो सितंबर 2021 में जो हमारा नियरेस्ट nda exam है उसका अभी लगभग जून या जुलाई के स्टार्टिंग में हमारे जो application है उसके नोटिफिकेशंस लाइव हो जाएंगे। तो ये था, क्या बोलते हैं कि एनडीए के जो टू फेसेस में एग्जाम होते हैं, ये उनके बीच में डिफरेंस था। नेक्स्ट हमारा डाउट देख लेते हैं। नेक्स्ट क्या होता है, एज लिमिट पूछते हैं कई लोग, एज लिमिट पूछा जाता है। तो यहाँ पे लिखा है एज लिमिट के बारे में क्लियर, इससे आपको अच्छे समझ आ जाएगा कि एज लिमिट किस तरीके से होता है एनडीए का। Candidates born between second July 2002 to 1 July 2005 are eligible to apply for NDA second 2021। ये आपको क्लियर हुआ? ये क्या कहना चाहता है कि 2 जुलाई 2002 से 1 जुलाई 2005 के बीच जिन जो पार्टिसिपेंट्स है, उम्मीदवार, जिन पार्टिसिपेंट्स ने इन दो डेट्स के बीच में, कौन कौन से दो डेट्स, सेकेंड जुलाई 2002 टू फर्स्ट जुलाई 2005, तो इसके मिडिल पे जिन लोग, मतलब इसके देखिए इसका मतलब क्या हो गया, सेकेंड जुलाई 2002 के पहले बर्थ ना हो और फर्स्ट जुलाई 2005 के बाद बर्थ ना हो, इसके जो बीच में कैंडिडेट्स आएंगे वो अप्लाई कर सकते थे अप्रैल टर्म के लिए। तो इसी को देखते हुए अगर हम हमारा जो हमारा सितंबर टर्म एग्जाम होने वाला है, एनडीए का सेकंड जो एग्जाम होगा हमारा, उसका अगर हम फाइंड करें तो क्या आता है उसका, देखिए उसका फाइंड करने में क्या आता है, सेकेंड जनवरी 2003, Second January 2003 to first January 2006, candidates born between second January 2003 to second, uh, first January 2006, उन लोग क्या है, एलिजिबल है एनडीए के लिए। सितंबर 2021 सेकंड जो nda exam होगा उस पर अप्लाई करने के लिए एलिजिबल है। तो अब हम देखें कि कई लोगों ने अपना एज पूछा था, कई लोगों ने अपना एज पूछा था कि this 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 is my age, am I eligible to apply for NDA 2021 September attempt. तो उसमें हम देख लेते हैं कि सब जो हमारा एक चीज इसमें आप याद रखिए कि जो डेट ऑफ बर्थ के लिए जो हमको चाहिए, जो भी इंफॉर्मेशन चाहिए, उसमें मैट्रिकुलेशन सर्टिफिकेट मतलब टेंथ बोर्ड एग्जाम का जो सर्टिफिकेट होता है उस पे जो डेट ऑफ बर्थ लिखी है वही डेट ऑफ बर्थ आपकी एलिजिबल होगी एनडीए के लिए, और कहीं से नहीं ली जाएगी डेट ऑफ बर्थ। आपकी डेट ऑफ बर्थ वही मानी जाएगी जो आपके टेंथ बोर्ड एग्जाम के टेंथ सर्टिफिकेट में आपका लिखा गया है, वो आपका डेट, डेट, डेट ऑफ बर्थ होगा एनडीए के एग्जाम के लिए। तो इस पे हमारे एक स्टूडेंट है अंकुश कुमार। अंकुश कुमार का पूछना था कि सर मेरा डेट ऑफ बर्थ 1/1/2003 है, मीन्स 1 जनवरी 2003 मेरा डेट ऑफ बर्थ है, और तो मैं कितना अटेम्प्ट दे सकता हूं। और इनका कहना है कि ये अभी ट्वेल्थ पास आउट हो चुके हैं, ये ट्वेल्थ पास आउट हो चुके हैं। तो अगर हम प्रीवियस जो हमारे इंफॉर्मेशन है उसके हिसाब से देखें तो अभी जो हमारा अटेम्प्ट आने वाला है सितंबर का, उस हिसाब से तो सेकेंड जनवरी, सेकेंड जनवरी 2003, सेकेंड जनवरी 2003 है लोएस्ट डेट, मतलब उससे पहले के स्टूडेंट्स इस पे ज्वाइन नहीं कर सकते। और इनकी जो एज लिमिट है वो क्या है, one first of January 2003, means ये सिर्फ वन डे, एक डे से ये क्या है, एक दिन से बस ये चूक रहे हैं एनडीए एलिजिबल अप्लाई करने के लिए। तो अंकुश कुमार अगर इस वीडियो को देख रहे होंगे तो आपका आंसर आपको मिल गया होगा। कमेंट पे मैंने आपके रिप्लाई भी किया था कि इस बार का जो ये अटेम्प्ट है वो आपको नहीं मिल सकता। क्यों? क्योंकि आपका जो है वो फर्स्ट है, लेकिन एनडीए क्या कहता है सेकेंड जनवरी 2003। हालांकि ये कंफर्म नहीं होता, हो सकता है एनडीए अपना नोटिफिकेशन लाए, क्योंकि अभी जिस तरीके से हमारे सर्कमस्टेंसेस चल रहे हैं, कोरोना जो कोविड नाइन्टीन हमारे वायरस फैले हुए हैं, उस हिसाब से तो एनडीए अगर चाहे तो चेंज कर सकता है। कोई कई जगह एग्जाम्स लेट हुए हैं तो कुछ चेंजेस हो सकते हैं, उसका हम नहीं जान सकते। But as now as per the information available till date, अभी के हिसाब से तो सेकेंड जनवरी को ही माना जाएगा as per the calculations. Second down था, क्या एनडीए में 21 साल से अधिक वाले पेपर दे सकते हैं, means candidates more than 21 year of age can they apply for NDA, वो पूछा गया था। तो एक चीज आप याद रख लीजिए कि एनडीए में सिर्फ एज लिमिट दिया गया है sixteen and half to nineteen and half, means साढ़े सोलह से साढ़े उन्नीस साल के बीच के जो स्टूडेंट्स हैं सिर्फ वही अप्लाई कर सकते हैं एनडीए के लिए, और ये एज होनी चाहिए उनकी ज्वाइनिंग के लिए। मींस अगर एग्जाम की हम बात करें तो एग्जाम के लिए उनकी डेट होनी चाहिए fifteen and half to eighteen and half years. Means साढ़े पंद्रह से साढ़े अट्ठारह साल के जो स्टूडेंट्स हैं रिटर्न एग्जामिनेशन के टाइम पे वो दे सकते हैं एनडीए का अटेम्प्ट। ये एज क्राइटेरिया है, तो मतलब आपको डेट भी पता रहेगा और उस डेट ऑफ बर्थ के बीच में अगर आप आ रहे हैं तो आप एनडीए के लिए एलिजिबल हैं। तो ये थे, अगर आपको आपका आंसर मिल गया होगा। ये क्वेश्चन पूछा था शुभम यादव ने, शुभम यादव का ये क्वेश्चन था। नेक्स्ट हम देखते हैं कि हमारा नेक्स्ट डाउट क्या है। नेक्स्ट फिजिकल एलिजिबिलिटी हम देखते हैं। फिजिकल एलिजिबिलिटी के बारे में सबसे ज्यादा जो डाउट्स थे वो थे आई से रिलेटेड, मींस आंख से रिलेटेड, कि आंखों से के किस तरीके से आंख के कारण एनडीए से हमको निकाला जा सकता है या हम एलिजिबल नहीं हो सकते एनडीए के लिए। तो आई से रिलेटेड स्टार रोचक कॉम ने कुछ पूछा था, फिजिकल टेस्ट के बारे में बताया, सर मुझे चश्मा लग रहा है, फिजिकल में कोई दिक्कत तो नहीं आएगी? ओके, तो ये उनका डाउट था। तो इसमें मैं आपको क्लियर कर दूं कि आंख खराब होने के दो कंडीशंस होते हैं। सबसे पहले तो परफेक्ट आई एनडीए के हिसाब से six by six to six by nine, means जब भी आप आई चेकअप के लिए जाते हैं तो डॉक्टर आपको एक सर्टिफिकेट देते हैं या जो भी आपको एक बुकलेट देते हैं आपके आई के कंडीशन से रिलेटेड, उसमें आपको मेंशन रहता है सिक्स बाई सिक्स से सिक्स बाई नाइन के बीच में ये एनडीए के लिए प्रॉपर कंडीशन है। मींस इस कंडीशन पे अगर आपकी आईज हैं तो आप एनडीए के लिए एलिजिबल कर सकते हैं। बट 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 इस पे एक क्राइटेरिया और है, आई के जो डिफेक्ट्स होते हैं, पहला डिफेक्ट क्या है हमारा, इसको तो आपको समझ आ गया। पहला डिफेक्ट हमारा है मायोपिया। अब ये मायोपिया कौन सा अफेक्ट है, मतलब आंख इसमें भी खराब होता है, इसके कारण मैक्सिमम लोगों को चश्मा लगता है। इसमें क्या होता है, आपको पास की चीजें तो दिखती है बट दूर की चीजें नहीं दिखती। इसको कहते हैं हिंदी में दूरदृष्टि दोष और इंग्लिश में कहते हैं long sightedness, I mean short sightedness. इसमें आपका दूर का चीज आपको नहीं दिखता, पास की चीजें दिखती हैं। तो एनडीए के हिसाब से अगर आपको 2.5 डायोड 2.5 डायोप्टर से ज्यादा का अगर आपको लगा है चश्मा, इससे ज्यादा का अगर आपको चश्मा लगा है तो आप अप्लाई नहीं कर सकते, एनडीए के लिए एलिजिबल आप नहीं है। और जो एक और क्राइटेरिया होता है डिसीज का, वो कौन सा होता है, हाइपरमेट्रोपिया।
हाइपरमेट्रोपिया क्या होता है इसको भी देख लेते हैं। हाइपरमेट्रोपिया मतलब आपको दूर की चीजें दिखेंगी लेकिन पास की चीजें नहीं दिखेंगी। इंग्लिश में इसको कहते हैं लॉन्ग साइटेडनेस और हिंदी में इसे कहते हैं दूरदृष्टि दोष। तो ये जो होता है इसमें आपको क्या है, इसमें आपका क्राइटेरिया है थ्री। इससे अगर आपका ज्यादा पावर आपको लगा है मीन्स आप एनडीए में इससे कम आपका चलेगा, लेकिन इससे ज्यादा पावर होने पे आप एनडीए पे अप्लाई नहीं कर सकते। तो जैसे इनका डाउट था, ये डिपेंड करता है कि आपको चश्मा लग रहा है लेकिन उस चश्मे का नंबर क्या है और आपको लॉन्ग साइटेडनेस है कि शॉर्ट नाइट शॉर्ट साइटेडनेस है, आई मीन मायोपिया है कि हाइपरमेट्रोपिया है। तो लेकिन लेकिन ये जो थ्री डायोड मिला के थ्री डायोप्टर जो मिला के बता रहे हैं, इसका क्या है, ये आपका है एस्टिग्मेटिज्म का मिला के। So what is this astigmatism? इसको क्या बोलते हैं, जो हमारी आंखों की जो पुतली होती है वो गोल होती है। नॉर्मल हमारे आंखों के पुतली का शेप होता है इस तरीके से गोल। तो ये गोल जो पुतलियां होती है, ये कई सारे लोगों के आंखों में ये गोल की जगह कुछ तरीके से इनका शेप जो है वो चेंज हो जाता है। जैसे आपको इस जगह पे दिख रहा होगा ये प्रॉपर गोल नहीं है, थोड़ी सी ओवल शेप में है, मीन्स अंडाकार शेप में है। तो जहां पे गोल नहीं होता, मतलब इस टाइप की आंखों पे भी अगर चश्मा लगा है तो वो इससे ज्यादा नहीं होना चाहिए। मतलब अगर इस टाइप का किसी को प्रॉब्लम है तो इसका भी क्योर चश्मा लगा के ही किया जाता है, लेकिन उसका पावर भी इससे ज्यादा नहीं होना चाहिए। हाइपरमेट्रोपिक लोगों पे ये प्रॉब्लम ज्यादा पाई जाती है। तो ये था आई से रिलेटेड जो हमारे एनडीए के लिए क्राइटेरिया है। तो होप है कि इनको भी इनका आंसर मिल गया होगा। नेक्स्ट डाउट हमारा क्या था ये भी हम देख लेते हैं। नेक्स्ट डाउट था हाइट से रिलेटेड। ओके, नेक्स्ट डाउट था हाइट से रिलेटेड कि मेरी हाइट ये है और मेरा वेट ये है, तो किस तरीके से हम एनडीए के लिए एलिजिबल होंगे या क्या क्या एनडीए के लिए हाइट एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है। तो ये डाउट किन लोगों ने पूछे थे? पहला डाउट पूछा था रंजन कुमार ने। इनका कहना था कि सर मेरी बॉडी की लंबाई 5.7 फीट है। तो हम न्यूमेरिकली इसको अगर सॉल्व कर सॉल्व करें, यहाँ पे जैसे चार्ट के हिसाब से हम देखें तो नियरेस्ट इनके हाइट का क्या है, सेंटीमीटर में दिया है। मैक्सिमम जगह पे सेंटीमीटर पे ही हाइट को ज्यादा लिया जाता है, तो हम इसको कन्वर्ट कर देते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं कि 5.7 5.7 फीट इनकी हाइट है और इनका वेट क्या है, 49 केजी। 49 केजी इनका वेट है और 5.7 फीट इनकी हाइट है। So let us convert feet into centimetre. तो इसके लिए हमको क्या करना होगा, इसके लिए हमको फीट पे, मतलब जो 5.7 फीट इन्होंने दिया है इसको हम सेंटीमीटर में कन्वर्ट करने के लिए 30.48 का मल्टीप्लाई कर देते हैं, क्योंकि वन फीट इज इक्वल टू होता है 30.48 सेंटीमीटर। तो ऐसा हम कर देते हैं, तो 30.48 मल्टीप्लाइड बाई 5.7, सो एट सेवन ज़ा हो गया फिफ्टी सिक्स, सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट, सेवन जीरो ज़ा जीरो, यहाँ पे थ्री, सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन। और नेक्स्ट टाइम अगर हम करें तो क्या हो जाएगा, एट फाइव ज़ा फोर्टी, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी फोर, फाइव जीरो ज़ा जीरो टू, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन। तो इस हिसाब से इनकी हाइट कितनी जा रही है, six three seven three seven one, मतलब one seventy three point seven three six इनकी हाइट आ रही है ओवरऑल। तो इनकी हाइट के हिसाब से अगर हम चार्ट पे बेस, अगर आपको ये चार्ट क्लियर नहीं दिख रहा होगा तो मैं आपको यहाँ पे समझा दूं कि ये चार्ट कहना चाहता है, अगर हम इस हाइट एग्जाम्पल को ले जो रंजन कुमार जी ने पूछा है, उस हाइट एग्जाम्पल को अगर हम ले तो ये किस क्राइटेरिया पे आएगा, 173 यहाँ पे ये दिया है। तो इसके हिसाब से इनका वेट इनके एज पे डिपेंड करता है, एज इन्होंने अपना बताया नहीं था तो इनके एज पे डिपेंड करता है। तो अगर इनका एज 16 17, 16 से 17 साल के बीच में है तो इनका वेट होना चाहिए 54.5, जिससे ये कम है। अगर ये 16 से 17 मिनिमम, वो तो मिनिमम से भी कम है इनका वेट। और अगर हम देखें सेवन, अगर वो 17 से 18 साल के बीच में है तो इस हाइट के हिसाब से उनकी वेट होनी चाहिए 57 केजी, और अगर 18 टू 19 ईयर्स पे है तो उसके हिसाब से इनकी वेट होनी चाहिए 58। और ये जो वेट है वो मिनिमम है, इससे ऊपर के चलेंगे। ओके, ये जो वेट है वो मिनिमम है, लेकिन बहुत ही ज़्यादा नहीं। उस पर हम फिर निकालते हैं body mass index. Body mass index निकालना मैं आपको किसी अगले वीडियो पे बता दूंगा, या फिर अगर आपको फार्मूला चाहिए तो भी मैं नेक्स्ट वीडियोस पे आपसे डिस्कस कर लूंगा। तो बॉडी मास इंडेक्स तो हमको क्या करना है, मीटर हाइट को क्या है, हाइट और वेट को डिवाइड कर देना है, वेट अपॉन मीटर स्क्वायर, ये बॉडी मास इंडेक्स का फार्मूला है, आप चाहे तो उससे निकाल सकते हैं। तो ये हाइट का चार्ट है, इस हिसाब से ये क्या बोलता है ये हम देख लेते हैं एक बार। हाइट का चार्ट हमारा क्या बोलता है, अगर आपकी हाइट 152 सेंटीमीटर है, फीट से सेंटीमीटर कन्वर्ट करना आपको समझ आ गया, सिर्फ 30.48 इस पे मल्टीप्लाई कर दीजिए अपनी हाइट फीट पे, और फिर आपको ये अपना सारा सॉल्यूशन मिल जाएगा। अब चार्ट क्या कहता है ये हम देख लेते हैं। अगर आप 152 सेंटीमीटर हाइट के हैं तो 16 से सत, देखिए जो नेपाल साइड के, लक्षद्वीप साइड के, या जो पहाड़ी एरिया के जो लोग हैं, गोरखा साइड के जो लोग हैं, उनमें 2 सेंटीमीटर से 4 सेंटीमीटर का छूट रहता है उनकी हाइट में, क्योंकि उस साइड के लोगों की हाइट नॉर्मली नेचुरली छोटी होती है, तो एनडीए ने उन लोगों के लिए थोड़ी हाइट की छूट दी है। तो ये क्या कहता है कि अगर आपकी हाइट 152 सेंटीमीटर है तो आपका 42.5, 44 और 45, मीन्स अगर आप 16 टू 17 ईयर्स के बीच में है तो 42.5 हाइट होना चाहिए, 17 टू 18 ईयर्स के बीच में है तो 44 होना चाहिए, और 18 टू 19 ईयर्स के बीच में है तो आपकी हाइट कितनी होनी चाहिए, 45। और मैक्सिमम लिमिट दिया है, अगर आपकी हाइट 183 है तो आपका वेट कितना चाहिए, अगर आप 16 टू 17 ईयर्स पे है तो आपका वेट चाहिए 62 एंड हाफ, मतलब 62.5, साढ़े बैसठ। और अगर आपका एज 17 टू 18 ईयर्स है तो आपको चाहिए 65, और 18 टू 19 है तो आपको चाहिए 66.5। तो ये हमारा टॉप टू बॉटम कैटेगरी था, जिसपे जो एग्जाम्पल हमने लिया, जो कमेंट हमसे किया गया था, तो उसके लिए हमने ये किया। तो इस हिसाब से तो ये तो मिनिमम कैटेगरी पे भी नहीं आ रहा है इनका हाइट 54.5, तो इस हिसाब से ये क्या है, अंडरवेट। तो फिजिकल टेस्ट में हो सकता है कि ये फेल कर जाए। नेक्स्ट डाउट हमारा आया था एनडीए के लिए हाइट कितनी होनी चाहिए, तो ये तो मैंने आपको यहाँ पे चार्ट पे बता ही दिया कि एनडीए के लिए हाइट कितनी होनी चाहिए। तो हाइट से रिलेटेड अगर आपका डाउट क्लियर हो तो एक बार आप इस चार्ट का स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ओके, तो क्लियर है यहाँ तक। नेक्स्ट हम देखते हैं, यहाँ से हमारा स्टार्ट होता है कि एनडीए में सिलेक्शन का प्रोसीजर क्या है, means what is the process for selection in NDA, means किस डेट पे किस काइंड ऑफ एग्जाम सिलेक्शन हमारे एग्जाम कंडक्ट होते हैं, आफ्टर देन एग्जाम के बाद क्या प्रोसेस एंड फाइनल डेट लिस्ट किस तरीके से आती है, ये सब हमको देखना है। तो देखिए सबसे पहले तो आपके फॉर्म फिल करने के एक वन मंथ बाद आपका क्या है, एडमिट कार्ड आपको अवेलेबल हो जाएगा एग्जाम के एक महीने पहले, मीन्स एग्जाम के एक महीने पहले आपका एडमिट कार्ड आपको अवेलेबल कर दिया जाएगा। उसके बाद हम देखते हैं कि रिटर्न एग्जाम जो है हमारा वो किस तरीके से कंडक्ट होता है। तो एनडीए और एनए दोनों का ये सिस्टम क्या है, सेम है। इस पे दो एग्जाम्स होते हैं, कौन कौन से, पेपर वन होता है mathematics का, पेपर टू होता है general ability test means GAT। और ये दोनों वीडियोस आपको हमारे कंपटीशन पाथ मेकर चैनल पे अवेलेबल हैं, आप अभी जाके उस चैनल पे सब्सक्राइब कर सकते हैं। इसके पहले हम देखें तो पेपर में वन mathematics में 120 क्वेश्चंस पूछे जाते हैं 300 मार्क्स के, जिसमें टाइम दिया रहता है 150 मिनट्स। और एनडीए का फॉर्मेट क्या होता है, एमसीक्यू फॉर्मेट में एनडीए पूछा जाता है, मींस एमसीक्यूज होते हैं हमारे एनडीए के क्वेश्चन, जो एनडीए के एग्जामिनेशंस हैं उसके क्वेश्चंस होते हैं एमसीक्यू फॉर्मेट पे। तो जो mathematics का क्वेश्चन, mathematics का जो हमारा एग्जामिनेशन होता है उसमें 120 क्वेश्चंस पूछे जाते हैं जो कि होते हैं 300 मार्क्स के, और टाइम उसमें टाइम लिमिट कितना दिया गया रहता है, 150 मिनट्स उसमें टाइम लिमिट दिया रहता है। तो अगर हम इस हिसाब से देखें तो एनडीए का एग्जाम हो गया 2.5 मार्क्स पर क्वेश्चन, 2.5 मार्क्स पर क्वेश्चन हो गया एनडीए में mathematics का क्वेश्चन पेपर। और अगर हम इसमें देखें तो 150 क्वेश्चंस पूछे जाते हैं जनरल एबिलिटी टेस्ट में और 600 मार्क्स का होता है और 150 मिनट्स इसमें टाइम लिमिट गिवन होता है। मीन्स ये क्या हो गया, फोर, फोर मार्क्स पर क्वेश्चन, इसमें हो गया 4 मार्क्स पर क्वेश्चन आपका। अब माइनस मार्किंग की अगर हम बात करें तो mathematics पेपर में होता है 0.83, माइनस 0.83 आपका माइनस मार्किंग होता है। किस कंडीशन पे, अगर आपने क्वेश्चन सही किया और अगर आप क्वेश्चन पे टिक कर दिए गलत आंसर हो गया, तो गलत आंसर के कारण आपका सही क्वेश्चन का भी आपका आंसर क्या है, मार्क्स आपके कट हो जाएंगे। इसलिए हमको सभी क्वेश्चन को आंसर नहीं देना है और गैस वर्क थोड़ा कम करना है एनडीए पे। अगर हम प्रॉपरली श्योर हैं तो ही आंसर को टिक करना है। इस, इस सब जो तरीके हैं एनडीए के एग्जाम देने के, सबके तरीके में सीपीएम चैनल पे हमारा प्रैक्टिस चल रहा है, एमसीक्यू फॉर्म पे ही हमारे प्रैक्टिस चल रहे हैं एनडीए को टारगेट करके, तो आप अभी जाके उस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं।
और इसमें माइनस मार्किंग अगर हम देखें तो इसमें माइनस मार्किंग होता है minus one point three three, means हर रॉन्ग आंसर पे राइट आंसर से minus one point three three marks आपके डिडक्ट हो जाएंगे। तो इस तरीके से हमारा होता है क्या, जो हमारा क्वेश्चन एग्जामिनेशन होता है वो किस बेसिस पे होता है, टू पेपर्स होते हैं, mathematics एंड जीएटी। जीएटी में आपका कौन कौन सा सेक्शन रिलेटेड है ये मैं आपको बता देता हूँ। जीएटी में क्या क्या पूछा जाता है, जीएटी में हमारा हो गया एक जनरल नॉलेज, जनरल नॉलेज से रिलेटेड एक होता है हमारा जीएटी में। और क्या होता है, mathematics, नहीं mathematics का तो एक डिफरेंस एग्जाम ही, अलग एग्जाम ही हो गया। तो इसके बाद होता है हमारा एक इंग्लिश। इन सब के वीडियोस आपको सीपीएम चैनल पे अवेलेबल है। maths, physics, CHEMISTRY हर चीज़ के धीरे धीरे डलते जाएंगे। और इंग्लिश जनरल नॉलेज maths तो वहाँ पे अच्छे से स्टार्ट भी हो गया और इंग्लिश का कई सारा कोर्स हमारा आगे बढ़ चुका है, वो क्वेश्चन प्रैक्टिस के साथ हर चीज़ हो रहा है एमसीक्यू बेस पे, और माइनस मार्किंग के बेस पे भी हम वहाँ पे एक तरीके से प्रिपरेशन वहाँ पे होती है। नेक्स्ट देखें तो करंट अफेयर्स इस पे एक टॉपिक है। करंट अफेयर्स एक स्पेशल टॉपिक है। इसमें करंट अफेयर्स में क्या, अभी के टाइम पे मीन्स एग्जाम से लगभग अगर हम देखें तो दो तीन महीने पहले जो लेटेस्ट सिनेरियोज हुए हैं या जो लेटेस्ट कुछ केस हुए हैं या कुछ भी चीज़ हुए हैं हमारे आसपास, वो सब आ जाते हैं हमारे करंट अफेयर्स में। और क्या होता है इसमें हमारा हो गया जनरल साइंस। अब जनरल साइंस में क्या क्या आ गया, जनरल साइंस की अगर हम बात करें तो इसमें क्या क्या आ गया, physics, chemistry and basics of biology. Biology एकदम डीप पे नहीं आता इसमें, बायोलॉजी उतना डीप नहीं आता क्योंकि बायो के स्टूडेंट्स मेनली उनका रेशियो maths के स्टूडेंट से कम होता है nda exam में। तो physics CHEMISTRY तो हमारा आता है लेवल में, लेकिन बायो जो है वो जनरल साइंस के फॉर्म में आता है, मींस नॉर्मल क्वेश्चंस के फॉर्म में आते हैं कि जैसे कोरोना से रिलेटेड, कोविड नाइन्टीन से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस आ गए, जनरल अफेयर और बायोलॉजी दोनों को मिला के आ जाएंगे वो। तो इस तरीके से बायो में क्या है, जनरल क्वेश्चंस आते हैं, इजी लेवल के क्वेश्चन आते हैं, बेसिक लेवल के क्वेश्चन आते हैं। लेकिन जो physics CHEMISTRY है ये हमारे हायर लेवल के क्वेश्चंस आते हैं, क्योंकि एयरफोर्स और नेवी के लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में लिया है कि physics and mathematics subjects are compulsory for air force and navy group of NDA examinations. तो ये जो मे-, मेजर टॉपिक्स हैं ये सब हमारे क-, क-, कवर होते हैं और जनरल एबिलिटी टेस्ट जीएटी में, जो कि 600 मार्क्स का होता है। और इन सब की प्रिपरेशन साथ ही साथ maths की भी प्रिपरेशन कंपटीशन माथ मेकर पाथ मेकर में आपका हो रहा है। आप लिंक डिस्क्रिप्शन पे है, आप वहां जाके उस चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं अगर आप एनडीए के लिए इंटरेस्टेड हैं तो। तो ये तो किस इस तरीके से फॉर्मेट में होता है हमारा रिटन एग्जामिनेशन। रिटन के बाद का जो होता है उसका आखिर क्या है ये हम देख लेते हैं कि रिटन के बाद क्या होता है। इसका मतलब क्या हुआ, रिटर्न के बाद देखिए, यहाँ तक तो आपको समझ आ गया कि रिटर्न के बाद क्या होता है। इसके बाद कुछ एक्स्ट्रा डाउट जो स्टूडेंट्स ने और पूछे हैं, मीन्स एक्स्ट्रा डाउट्स मतलब जो इन सब टॉपिक से आउट ऑफ सिलेबस है, मतलब आउट इन सब टॉपिक से रिलेटेड नहीं है, तो उस पर डाउट्स में क्या क्या पूछा गया। इस पे पूछा है सर मुझे लगता है कि अगर मैं रिटर्न निकाल भी दूं आपके चैनल से पढ़ के, बिल्कुल पॉसिबल है अगर आप कोशिश करेंगे, और इतनी क्वालिटी वीडियोस हमारे चैनल पे अवेलेबल है कंपटीशन पाथ मेकर चैनल पे, तो आप तो बिल्कुल क्लियर कर सकते हैं। उसके बाद इन्होंने लिखा है फिर एसएसबी निकलेगा बिना टीच के, तो इसके लिए मैं आपको बता दूं, आपको बस हमारे साथ बने रहना है, बस उस चैनल पे जाके आप जुड़ जाइए। लेफ्टिनेंट मेजर हायर रैंक के जो आर्मी के ऑफिसर्स हैं उनके थ्रू हम आपकी एसएसबी की ट्रेनिंग कराएंगे। बस आपको उस चैनल पे आपको अटैच रहना है, हम हायर रैंक के आर्मी ऑफिसर्स के थ्रू आपकी एसएसबी की ट्रेनिंग उस पर हम कराएंगे कंपटीशन पाथ मेकर चैनल पे। और हम देखें तो सर HINDI MEDIUM के स्टूडेंट्स के लिए स्पोकन इंग्लिश बड़ा प्रॉब्लम होता है, सो प्लीज़ सर अपने वीडियो में इसका सॉल्यूशन बताइए। देखिए स्पोकन इंग्लिश बड़ा प्रॉब्लम होता है, ये तो आपको सही चीज़ है। इसके लिए आप क्या कर सकते हैं, आप डिफरेंट टाइप्स के नॉवेल स्टडी करना स्टार्ट कर दीजिए। Mean various kinds of novel you can study for this. For example pure English novel इससे आप पढ़ेंगे तो अगर आपको इससे फ़ायदा होगा, या इंग्लिश वेब सीरीज आप देख सकते हैं, लगातार नहीं तो धीरे धीरे करके इंग्लिश वेब सीरीज आप देख सकते हैं, या इंग्लिश न्यूज़पेपर होते हैं वो सब आप पढ़ सकते हैं। इंग्लिश नॉवेल्स आप मेनली नॉवेल्स आप धीरे धीरे पढ़ सकते हैं ताकि आपके वर्ड पावर जो होते हैं, मेनली इंग्लिश क्या कंसिडर करता है, वर्ड पावर, ग्रामर, टेंस, तो ये सब आपके सीपीएम चैनल पे हम क्लियर कर ही देंगे। आपको क्या इंक्रीज करना है, अपना वर्ड पावर इंक्रीज करना है। सो नॉवेल्स स्टडी आप कर सकते हैं, ये बेस्ट सॉल्यूशन है किसी भी एनडीए के लिए। मतलब स्पोकन इंग्लिश कहीं पे भी अगर आपको इंक्रीज करना है। एंड then रैपिडेक्स, तो उसके लिए सप्लीमेंट्री आप ले ही सकते हैं रैपिडेक्स को इस बेसिक लेवल के लिए कि स्पोकन इंग्लिश को कैसे किया जाए। और वीडियोस भी आपको लगातार मिलते ही जाएंगे इंग्लिश के। So be continue with competition path maker channel, आपको बस अपडेट लेते रहना है, हर चीज़ हम उस पर आपके साथ कराएंगे। ओके, नेक्स्ट हम देखते हैं कि अब इस वीडियो पे तो हमने जो क्लियर किया वो था एनडीए का एलिजिबिलिटी प्रोसेस। तो let us discuss the nut process of NDA selection in a nutshell. क्या क्या होता है? सबसे पहले ऑनलाइन application होता है, एनडीए का application हमको करना है online. After then admit card आ जाता है हमारा कब? वन मंथ आफ्टर application, और we can say before one month before the examination date. तो एडमिट कार्ड हमारा आ गया। आफ्टर then next exam हमारा होता है mathematics for 300 marks, 120 question with 0.83 marks of minus marking. And, uh, the other section is NDA paper 2, means general ability test, which contains various kinds of science and, uh, general knowledge, history related questions and English also. So it has a minus marking ratio of 1.33, 150 question it includes, and its, uh, maximum marks is 300, 600. तो 600 हमारे नेक्स्ट एग्जामिनेशन पे होता है। अब हम देख लेते हैं नेक्स्ट अगर हम चेक करें तो उसके बाद आता है call letter. Means if you have clear the written examination, अगर आपका रिटन एग्जामिनेशन क्लियर हो गया then you will get a call letter. Mean आपको, मींस आपको एसएसबी इंटरव्यू के लिए एक कॉल लेटर आएगा कि आप एलिजिबल है एसएसबी इंटरव्यू के लिए रिजल्ट आने के बाद, तो आपको यहाँ पे जाना है। आफ्टर देन एसएसबी इंटरव्यू होता है। एसएसबी इंटरव्यू फाइव डेज का होता है। इसमें क्या क्या screening test, psychology test, GTO conference, ये सब 900 मार्क्स का होता है एसएसबी। और एसएसबी कैसे कंडक्ट होता है इसके लिए मैं एक और वीडियो आपके लिए प्रिपेयर कर ही रहा हूँ, वो भी आपको बहुत जल्दी मिल जाएगा। अगर आपको एसएसबी से भी रिलेटेड कुछ भी डाउट है या कैसा भी आपको और कोई डाउट आपका छूटा है एनडीए से related, just comment below the video, you will get your solution in the videos और I will reply to the comment. Next अगर हम देखें तो मेडिकल क्या है, मेडिकल चेकअप होता है after clearing the SSB interview. इस पे भी कई लोग एसएसबी भी क्लियर करने के बाद इस पे आउट हो जाते हैं कई लोग जो कि मेडिकल को क्लियर नहीं करते। आई का भी चेकअप उन लोग खुद से करते हैं, गलत पाए जाने पे तो कई बार रोक लगा दी जाती है कि अब आप एनडीए का एग्जाम नहीं दे सकते। And final merit list open हो जाता है और मेरिट लिस्ट के बेसिस पे ही हम एयरफोर्स, नेवी या आर्मी कैटेगरी को हम इसके थ्रू सेलेक्ट कर सकते हैं। तो this was the whole NDA selection procedure in a nutshell. तो इस तरीके से अगर आप चाहे तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं कि किस तरीके से एनडीए में हम सिलेक्शन कराते हैं, तो एक बार स्क्रीनशॉट ले लीजिए। नेक्स्ट हम देखें तो ये कुछ डाउट एक्स्ट्रा बचे थे, ये सब डाउट्स स्टूडेंट्स के थे कि sir NDA full information video selection तक, तो सिलेक्शन तक मैंने आपको तो नटशेल में बता दिया था लास्ट में। एसएसबी से रिलेटेड आपको पूरा प्रोसेस वीडियो आपको नेक्स्ट वीडियो में आपको मिल जाएगा, मैं उस पर भी एक प्रिपेयर कर रहा हूँ। फुल प्रोसेस ऑफ एसएसबी, जी हाँ, इसी पे एक वीडियो बनाने वाला हूँ। रिटर्न टेस्ट के बाद प्रोसेस पर वीडियो बनाए, सेम सबसे ज्यादा इसी पे कमेंट से, तो मैंने डिसाइड किया कि इस पे भी एक वीडियो बनाया जाए। आकाश कुमार ने पूछा था कि एनडीए स्ट्रेटेजी पर वीडियो बनाने की क्या प्लानिंग करके एनडीए क्रैक किया जा सकता है, तो इस पे सर एक वीडियो बना देंगे, तो उसके भी थ्रू आपको उससे नॉलेज मिल जाएगा। और सर एग्जाम कितने नंबर, ये तो नंबर मैंने आपको बता दिया। और एसएसबी क्रैक करने की जो प्रिपरेशन होती है, आप बस कंपटीशन पाथ मेकर के साथ जुड़े रहिए और आपको क्या है उसके साथ मिलेगा। लिंक डिस्क्रिप्शन पे आप अभी जाके कंपटीशन पाथ मेकर को सब्सक्राइब कर सकते हैं। उस पर हम आपकी हायर रैंक अथॉरिटीज के थ्रू आपका एसएसबी इंटरव्यू का प्रिपरेशन कराने की पूरी कोशिश करेंगे हम। बस आपको हमारे साथ जुड़े रहना है टिल डेट आपके ये एग्जामिनेशन तक, और हम भी आपके साथ बने रहेंगे। रेगुलर वीडियोस आपको एकदम quality videos with free PDF notes. कुछ लोगों के डाउट थे कि सर ऐप में पीडीएफ नहीं मिल रहे, तो अभी सिर्फ for a, for a week only notes को कुछ देर के लिए वहां से रिमूव कर दिया गया है क्योंकि कुछ टेक्निकल इशू था। आपको विद इन अ वीक फिर से आपको नोट्स अवेलेबल हो जाएंगे। तो ये क्वारी भी कई सारे कमेंट पे आ रहे थे, तो ये भी मैंने क्लियर कर दिया।
So that was it for today. मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो पे। Subscribe to Competition Path Maker channel and this channel also. अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी तो वीडियो को लाइक भी करें। And main motive of our channel is to give proper quality education to the students who need it. जिन स्टूडेंट्स को ज़रूरत है क्वालिटी एजुकेशन की, उन तक हम हमारे क्वालिटी वीडियोस अगर हम प्रोवाइड करें तो हमारा जो मोटो है चैनल का वो पूरा हो सकता है। और इस पे हम अकेले कुछ नहीं कर सकते, इस पे हमको कंप्लीट आपका साथ चाहिए, क्योंकि आप जानते हैं अपने फ्रेंड्स को, हम आपके फ्रेंड्स को नहीं जानते कि आपके किन फ्रेंड्स को एनडीए की ज़रूरत है, किन फ्रेंड्स को आईआईटी नीट किसकी ज़रूरत है। तो ये सब चीज़ आप अपने फ्रेंड्स तक शेयर जरूर करें। Okay, till.